यूनिक समाचार की बड़ी खबर में आपका स्वागत है। nitish Kumar ने कहा है कि jdu अब Modi मंत्रिमंडल में कभी शामिल नहीं होगी। Modi सरकार में jdu के शामिल नहीं होने के फैसले के बाद पार्टी अध्यक्ष और बिहार के मुख्यमंत्री nitish Kumar आज पटना पहुंचे। पटना पहुंचते ही उन्होंने Modi मंत्रिमंडल में jdu के शामिल नहीं होने के पीछे की वजह बताई और साफ किया कि अब jdu मंत्रिमंडल में कभी शामिल नहीं होगी। उन्होंने कहा कि मंत्री बनाने के लिए कोई भी फार्मूला तय नहीं हुआ। nitish Kumar ने कहा कि 29 मई की बैठक में बातचीत हुई थी, उसमें अमित शाह ने मंत्रिमंडल पर चर्चा करने के लिए कहा था। अमित शाह ने कहा था कि सभी घटक दलों में से एक-एक को मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। जब एक की बात आई तो मैंने कहा था कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। jdu की कोर टीम ने कहा यह उचित नहीं है। nitish ने कहा कि सांकेतिक भागीदारी की ज़रूरत नहीं है और jdu के सभी लोगों की यही राय है। मुख्यमंत्री ने कहा, मैंने कुछ मांगा ही नहीं। jdu की तीन मंत्रियों की मंत्रिमंडल में डिमांड की बात गलत है। कोई ज़रूरी नहीं है कि हम मंत्रिमंडल में शामिल हों। उन्होंने यह भी कहा कि हमें कोई अफसोस या परेशानी नहीं है। बीजेपी से यह कह दिया है, हम एनडीए के साथ हैं और रहेंगे। सुबह अमित शाह का फोन आया तो उन्हें भी पार्टी और अपनी राय से अवगत करा दिया है। nitish ने कहा, सरकार के गठन पर मैं कोई प्रतिक्रिया नहीं दूंगा। किसे मंत्री बनाया जाए यह बीजेपी का अंदरूनी मसला है। लोकसभा चुनाव में गरीब गुरबा, अति पिछड़ा और महिला सभी ने साथ दिया। बीजेपी पूर्ण बहुमत में है, उनका निर्णय होगा किसे मंत्री बनाएंगे। jdu अध्यक्ष ने यह भी कहा कि इस पूरे मामले में पीएम नरेंद्र Modi से बात नहीं हुई है, भूपेंद्र यादव और अमित शाह से बात हुई है। पहले अटल जी अपनी सभी सहयोगियों से बात कर लेते थे कि किस सहयोगी को मंत्रिमंडल में कितने शामिल करना है। हम सिर्फ किशनगंज हारे, बीजेपी सत्रह जीती तो पाँच मंत्री बनाए। nitish ने कहा, हम आगे भी कभी भी नहीं कहने वाले हैं और किसी भी ऐसी बैठक में शामिल भी नहीं होंगे। धन्यवाद।